अगर आप किसी भी प्रकार का मोटर व्हीकल ड्राइव करते हैं तो इसके लिए आपके पास Driving licence का होना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि आप बिना Driving licence के टू व्हीलर या फोर व्हीलर ड्राइव नहीं कर सकते हैं। और अगर आप ऐसा करते हैं तो ये एक पनिशेबल ऑफेंस होता है, इसमें आपको सजा या जुर्माना दोनों हो सकते हैं। तो अच्छी बात यह होती है कि आप Driving licence अपना बनवा लें। अच्छी बात यह है कि Driving licence बनवाने के लिए अब आपको दलाल को पैसे नहीं देने और ना ही RTO जाकर टेस्ट देना है, बल्कि आपको अपने घर बैठे हुए एक एप्लीकेशन फिल कर देना है और आपका Driving licence बनकर रेडी हो जाएगा। सो आज की इस वीडियो पे Driving licence बिना RTO जाए कैसे बनाए इसका फुल प्रोसेस बताऊंगा, तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वेबसाइट का डैशबोर्ड इस प्रकार से मिलेगा, parivahan.gov की ऑफिशियल वेबसाइट है। नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए, यहाँ आपको लाइसेंस से रिलेटेड सर्विसेज में एक ऑप्शन मिलेगा, ड्राइवर लर्नर लाइसेंस, मोर पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ से अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, आप चाहे जिस भी स्टेट से आते हो ये काम आप कर सकते हैं। तो सपोज करिए मैं मध्य प्रदेश से आता हूँ, मैंने यहाँ पर मध्य प्रदेश सेलेक्ट कर लिया। अब आपके सामने लाइसेंस से रिलेटेड सारी सर्विसेज ओपन हो जाएंगी। यहाँ पर आपको एक सर्विस देखने को मिलेगी, apply for learner licence. New licence बनाने के लिए सबसे पहले आपको लर्नर लाइसेंस की जरूरत होती है, तो आपको Driving licence के लिए सबसे पहले लर्नर Driving licence बनाना पड़ेगा। इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं fill application detail, upload document, upload photo and signature, fees payment, verify payment status and print receipt. इतने स्टेप्स को आपको कंप्लीट करना है, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ तीन ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, applicant doesn't hold any driving learner licence, applicant hold driving licence और applicant hold learner licence. First option आपको सेलेक्ट करना है क्योंकि आपके पास किसी भी प्रकार का लाइसेंस नहीं है। इसके बाद सबमिट। नेक्स्ट यहाँ दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, सबमिट वाया आधार ऑथेंटिकेशन और सबमिट विथआउट आधार ऑथेंटिकेशन। अपना Driving licence बिना किसी डॉक्यूमेंट के सिर्फ आधार कार्ड से बनाने के लिए आपको ये फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके बाद सबमिट, इसके बाद ओके। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन फिर से देखने को मिल रहे हैं, अपना आधार नंबर से आप ये करना चाह रहे हैं या वर्चुअल आईडी से, तो जो भी आप देना चाहे वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। हमने आधार नंबर सेलेक्ट किया, यहाँ पर आधार नंबर फिल करेंगे, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उसे यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद तीनों कंसेंट को एक्सेप्ट करेंगे और ऑथेंटिकेट पे क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड से आपका पर्सनल डेटा यहाँ पर फैच कर लिया जाता है, आपका एड्रेस, आपका नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ और आपका फोटो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट प्रोसीड। नेक्स्ट डैशबोर्ड इस प्रकार का आता है। यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ से अपना RTO select करना है, जिस भी RTO से आप बिलोंग करते हैं वो आप RTO यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हमारे केस में हमारा RTO Katni लगता है तो हम यहाँ पर कटनी RTO select करेंगे, MP 21। इसके बाद नीचे आपको अपना नेम ये सब कुछ देखने को मिल जाएगा, pin code, place of birth. अब आपको यहाँ से अपना क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर लेना है। आप 8वीं पास है या इलिटरेट हैं, अगर आप अशिक्षित हैं तो इलिटरेट यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। अगर 10th और 12th है तो ये सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप ग्रेजुएट हैं या पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो वो भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर एड्रेस सेलेक्ट करना है, जिसमें प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस के दो कॉलम आपको मिलते हैं। यहाँ से आप अपना प्रेजेंट एड्रेस सेलेक्ट करेंगे, आपका प्रेजेंट एड्रेस क्या है वो आप यहाँ से फिल कर लेंगे। इसके बाद अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और ये सेम फिल हो जाएगा। नेक्स्ट आपको ड्राइविंग लाइसेंस का सेक्शन आता है। यहाँ से आपको ये सेलेक्ट करना है कि आपको 2 व्हीलर का बनवाना है या 4 व्हीलर का बनवाना है या 2 4 दोनों का बनवाना है। तो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे, ये केयरफुली आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि हमने मोटरसाइकिल विथ गियर यहाँ पर नॉन ट्रांसपोर्ट इसे सेलेक्ट किया और इस एरो पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर ऐड हो जाएगा। इसी प्रकार से आपको जितने भी लाइसेंस बनवाने हैं वो आप यहाँ से सेलेक्ट करके यहाँ पर ऐड कर लेंगे। अगर आपको मोटर व्हीकल का बनाना है, light motor vehicle LMV 4 wheeler का, तो इसको सेलेक्ट करेंगे और इस पर ऐड कर लेंगे। हमें 2 4 का बनवाना है, हमने दोनों सेलेक्ट कर लिया। नेक्स्ट है is applicant trained from driving school, तो अगर आपने कोई ड्राइविंग स्कूल से ट्रेनिंग ली है तो इसे चेक कर देंगे, नहीं तो ये जरूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ आपको एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर ये जनरल से क्वेश्चन है, इनका आंसर देना है। जैसे कि क्या आप मिर्गी वगैरह की प्रॉब्लम से ग्रसित हैं, अगर हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नहीं है तो नो करेंगे। Are you able to distinguish with each eye, क्या आप दोनों आंखों से देखने में सक्षम है, तो यहाँ पर यस करेंगे। इसके बाद have you lost either hand, क्या आपने अपने हाथ खो दिए हैं किसी एक्सीडेंट में, तो अगर आपने खो दिए हैं तो यस करेंगे, नहीं खोए तो नो करेंगे। हमारे केस में ये फर्स्ट वाला सेकंड वाला बस इंप्लीमेंट होता है, इसके बाद सारे के सारे नो है। इनको आप अपने अकॉर्डिंग पढ़ के सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद कंसेंट को एक्सेप्ट करेंगे और submit. Okay okay. Next option आपसे पूछा जा रहा है क्या आप एक्सीडेंटल केस में अपने ऑर्गन्स डोनेट करना चाहते हैं, अगर आप करना चाहते हो तो यस करेंगे, नहीं करना चाहते तो नो करेंगे। ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद कैप्चा फिल करेंगे और सबमिट। आपके सामने एक एप्लीकेशन नंबर जनरेट होता है, ये एप्लीकेशन नंबर आपको नोट करके रख लेना है या फिर इसका स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर कैप्चा फिल करना है, इसके बाद सबमिट। आपका एप्लीकेशन यहाँ से ओपन हो जाता है। एक चीज पर आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, मोटे मोटे अक्षरों में यहाँ पर लिखा है application submitted for contactless service, no need to visit RTO, यानी कि आपको RTO जाने की जरूरत नहीं है, आपका ड्राइविंग लाइसेंस घर बैठे बन जाएगा। अब यहाँ पर डॉक्यूमेंट के सेक्शन में आप देखिए हमने एप्लीकेशन अपना फिल कर लिया है। Upload document, upload photo and signature exempted यहाँ पर बता रहा है, मतलब कि हमें ये भी अपलोड नहीं करने, सारी की सारी हमें यहाँ पर छूट मिल चुकी है। फीस पेमेंट हमारा बाकी है तो हमें फीस पेमेंट करनी है, इसके लिए प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। जैसे कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया था कि आप मात्र 424 रुपए में अपना ड्राइविंग लाइसेंस बना लेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए टोटल हमें 424 रुपए ही पे करने हैं।
यहाँ से आप अपना बैंक गेटवे सेलेक्ट करेंगे, आप किससे पेमेंट करना चाहते हैं। SBI ई पे यहाँ पर आ रहा है, इसे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद ये जो कैप्चा शो हो रहा है इसे यहाँ पर फिल कर देंगे और पे नाउ पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट इस प्रकार से डैशबोर्ड आएगा। यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स एक बार चेक कर लेनी है, टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और प्रोसीड फॉर पेमेंट।
आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे SBI के ई पेज पर। यहाँ पर आपको मल्टीपल पेमेंट ऑप्शन देखने को मिलेंगे, internet banking, UPI wallet, NEFT, सब चीज़ से आप पेमेंट कर सकते हैं। हम UPI select करेंगे, यहाँ पर UPI QR select करेंगे, यहाँ पर पे नाउ पे क्लिक करेंगे। आपके सामने QR code show होगा, इसे आप स्कैन करके अपनी पेमेंट कंप्लीट करेंगे।
पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। इस प्रकार का रिसिप्ट आपके सामने जनरेट हो जाएगा। अब आप यहाँ पर प्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक करके अपनी रिसिप्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस प्रकार की रिसिप्ट आपके सामने आएगी। यहाँ पर आपकी सारी पेमेंट डिटेल होगी, इसे आपको प्रिंट करके रख लेना है।
अपने एप्लीकेशन का स्टेटस ट्रैक करने के लिए आपको एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर, अपनी date of birth, captcha fill करके सबमिट कर देना है।
आपके सामने इस प्रकार से एप्लीकेशन स्टेटस आ जाता है। ऊपर आप देख सकते हैं application submitted for contactless service, no need to visit RTO। आपको RTO जाने की जरूरत नहीं है। अब आपको LL test online देना है। LL test देंगे।
आपको अपना लर्नर लाइसेंस टेस्ट कंप्लीट करने के लिए इसी डैशबोर्ड पर फिर से आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑनलाइन LL test, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर और कैप्चा डालना है और सबमिट पे क्लिक करना है। एक ट्यूटोरियल आपके सामने आएगा लर्नर लाइसेंस टेस्ट का कि कैसे आपको देना है, वो आपको देख लेना है और लर्नर लाइसेंस टेस्ट यहाँ से आपको कंप्लीट करना है। जैसे आप लर्नर लाइसेंस टेस्ट कंप्लीट करते हैं, आपका एप्लीकेशन वेरीफाई होता है और आपका एप्लीकेशन वेरीफाई होने के बाद आपका लर्नर लाइसेंस जनरेट कर दिया जाता है, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। अपना लर्नर लाइसेंस डाउनलोड करने के लिए Driving licence पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको प्रिंट Driving licence के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ एप्लीकेशन नंबर देंगे, डेट ऑफ बर्थ देंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस डाउनलोड।